इसमें सबरकर जी की आवाद है क्या? इसमें कहीं लिखा है कि हिंसा का प्रयोग करना चाहिए इसमें कहीं लिखा है कि किसी व्यक्ति को मारना चाहिए, डराना चाहिए, काटना चाहिए कहीं लिखा है इस किताब में लिखा है कि जूट का प्रयोग करकर सरकार चलानी चाहिए मुझे दिखा दो कहां लिखा है तो ये सत्य और अहिंसा की किताब है सिंपल सी बात है ये हिंदुस्तान का सत्य है और ये अहिंसा का रास्ता दिखाता है कुछ दिन पहले तेलंगाना में हमने कास्ट सेंसर्स का काम शुरू किया और वो ब्यूरोक्राटिक एक्सरसाइज नहीं है पहली बार कास्ट सेंसर्स को तेलंगाना में जनता की एक्सरसाइज बना दिया गया है तेलंगाना की जनता ने सेंसर्स डिजाइन किया है एतिहासिक कदम है और जो हम तेलंगाना में कर रहे है जहां भी हमारी सरकार आएगी जिस स्टेट में चाहे करनाटा को तेलंगाना हो और आने वाले समय में जहां भी हमारी सरकार आएगी हम उसी प्रकार से जाती जनता को करेंगा प्रकार से जाती जनता को करेंगा